MS Word 2016 के इस अध्याय में आप सीखेंगे क्विक एक्सेस टूलबार के तहत Undo और Redo options का उपयोग करना।
अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, अन्य लोगों के साथ इसे शेयर करें और नई वीडियोस की जानकारी के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को Subscribe करें।
मान लीजिए आपने कोई भी कमांड दी है या फिर गलती से कोई कमांड देने में आ गई है और अगर आप उस कमांड को कैंसिल करना चाहते हैं तो उसके लिए Undo option का उपयोग करते हैं। आइए हम इसे करके देखते हैं। मान लीजिए ये जो टेक्स्ट है, इसका जो पहला पैराग्राफ है, इसको हमने बोल्ड कर दिया है। इसके लिए हमने पहले इसको सिलेक्ट कर लिया और बोल्ड पर हमने क्लिक किया। तो ये देखिए, ये बोल्ड हो गया है। पहली कमांड हमने बोल्ड करने की दी। दूसरी जो कमांड है वो ये कि जो दूसरा पैराग्राफ है इसको हम इटैलिक करना चाहते हैं, तो इसको सिलेक्ट करके हमने इटैलिक कर दिया। और तीसरा पैराग्राफ जो है इसको हम डिलीट करना चाहते हैं, तो इसको सिलेक्ट करके हमने डिलीट कर दिया। अब ये जो तीनों कमांड्स हमने दी थी इनको हम कैंसिल करना चाहते हैं। कैंसिल करने के लिए हम क्विक एक्सेस टूलबार में Undo का जो ऑप्शन है उस पर क्लिक करेंगे या फिर shortcut keys भी यूज़ कर सकते हैं। इसके लिए shortcut keys हैं कंट्रोल प्लस जेड। पहली बार जब हमने Undo किया तो सबसे लास्ट में जो कमांड दी थी सबसे पहले वो Undo होगी, यानी वो कैंसिल होगी। तो हमने जो तीसरा पैराग्राफ डिलीट किया था वो वापस आ गया। अगर हम फिर से Undo पर क्लिक करेंगे तो दूसरा पैराग्राफ जो है वो इटैलिक से वापस नॉर्मल फॉन्ट में आ जाएगा। ये देखिए, अब वापस अगर हम Undo करते हैं तो पहला पैराग्राफ जो है उसके लिए हमने बोल्ड की कमांड दी थी, वो कैंसिल हो जाएगी और ये भी नॉर्मल हो जाएगा। इस तरह से किसी भी कमांड को कैंसिल करना हो तो आप Undo option का उपयोग कर सकते हैं। अगर आपने एक से ज़्यादा कमांड्स दे रखी हैं तो Undo आप करते जाएं, पर सबसे बाद वाली कमांड सबसे पहले कैंसिल होगी। अभी हमने सारी कमांड्स कैंसिल कर दी थी, यानी Undo कर दी थी, पर अब हम चाह रहे हैं कि वापस से जो कमांड्स हमने सबसे पहले दी थी ये वैसा ही हो जाए, यानी तीसरा पैराग्राफ डिलीट हो जाए, दूसरा पैराग्राफ इटैलिक में हो जाए और पहला पैराग्राफ बोल्ड हो जाए। तो हम उन कमांड्स को वापस लाने के लिए Redo पर क्लिक करेंगे या फिर shortcut keys कंट्रोल वाई का उपयोग कर सकते हैं। अभी हमने पहली बार जब Redo किया, पहला पैराग्राफ बोल्ड हो गया। दूसरी बार में क्लिक करने पर दूसरा पैराग्राफ वापस इटैलिक में आ गया है और तीसरी बार में क्लिक करने पर जो तीसरा पैराग्राफ था वो वापस डिलीट हो गया है। तो इस तरह से आप Redo और Undo ऑप्शंस का उपयोग कर सकते हैं। MS Word 2016 के इस अध्याय में आपने सीखा क्विक एक्सेस टूलबार के तहत Undo और Redo ऑप्शंस का उपयोग करना।
अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, अन्य लोगों के साथ इसे शेयर करें और नई वीडियोस की जानकारी के लिए हमारे YouTube चैनल को Subscribe करें।